तीन VACANCY मैं आपको ऐसे बता सकता हूँ जो आपकी डेफिनेटली आपको देखने को मिलने वाली है कुछ साल, मतलब इसी साल के अंदर। नंबर वन आपकी बीपीएससी की, जिसका नोटिफिकेशन टेरी फोर्थ का जुलाई के एंड में और अगस्त के फर्स्ट वीक में आपको देखने को मिल जाएगा। नंबर सेकंड आपको डी ट्रिपल एस बी की पीआरटी की VACANCY आपको देखने को मिल जाएगी। टीजीटी को ऑलरेडी इन्होंने निकाल ली थी, तो डी ट्रिपल एस बी के अंदर पीआरटी की VACANCY आपकी आएगी। और नंबर थ्री कुछ समय के बाद आपको ईएमआरएस की यानी कि एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल की आपको VACANCY देखने को मिलेगी। ये तीन VACANCY मैंने आपको बताई जो इसी साल आपको देखने को जरूर मिलने वाली है। अब इसमें आप लोगों का ये भी सवाल होगा, नहीं नहीं हमें तो अपने स्टेट में ही रहना है, हमें अपनी राज्य में ही नौकरी करनी है, दूसरी जगह नहीं जाना। तो उसके लिए मैं आपको समाधान बताता हूँ कि आप क्या कर सकते हो। ठीक है, एक चीज ये है कि सबसे पहले आप लोग जो यहाँ पर पूछ रहे हो कि हमें क्या काम करना चाहिए अगर हम यहाँ पर पढ़े, ये तो हंड्रेड परसेंट कंफर्म है कि जो आपका सिलेबस होगा वो आपका सिलेबस चेंज होगा, यानी कि उसके अंदर आपका बदलाव होगा। और मैं ये नहीं सो, मेरी समझ में कभी ये चीज़ नहीं आती यार, जब आपका आयोग बदल गया, जब आपका पूरा प्रारूप बदल गया, नियमावली बदली जाएगी आपकी, तो क्या सिलेबस सेम रहेगा? लेकिन मैं एक बात को यहाँ पर देखता हूँ कि इसी सिलेबस के आधार पर आ, मतलब आपको पढ़ाया जाता है, बैचेज भी मतलब आपके लॉन्च किए जाते हैं, जबकि मेरी कभी कोई ऐसी इंटेंशन नहीं रही है, क्योंकि जब सिलेबस ही नहीं हमको पता तो यार पढ़ाए तो पढ़ाए क्या। और सबसे बड़ी बात है यार, आप लोग इतने सिंसियर लोग हैं, आप लोगों को समझ आनी चाहिए, जब आपको पता है सिलेबस हंड्रेड परसेंट चेंज होगा तो पुराने सिलेबस के अकॉर्डिंग आप लोग क्यों पढ़ रहे हो? हाँ, कुछ कॉमन चीजें होती है उसकी आप लोग तैयारी कर सकते हो, लाइक आपका मैथमेटिक्स हुआ उसको आप लोग पढ़ लीजिए, आपकी दो लैंग्वेज हो गई हिंदी इंग्लिश उसको आप लोग पढ़ लीजिए, आपकी जो एससीईआरटी की बुक्स होती है, आप अपनी बीटीसी को, मतलब जो पहले बीटीसी कहते थे बीटीसी और अपनी बीएड की बुक्स पढ़िए, ये चीजें तो आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो। क्योंकि मान लीजिए सिलेबस चेंज भी हो गया तो ये चीजें तो कॉमन है भाई, एनसीईआरटी आप लोग जरूर पढ़िए, ये आपके तब भी आएगी सिलेबस चेंज के अंदर, बट वो हंड्रेड परसेंट क्या होगा वो किसी को भी नहीं पता। तो आप लोग मेरे पास कहते हो, मैंने आज तक मतलब इस वजह से मैं कभी कोई बैच नहीं निकालता, मैंने कहा एक तो VACANCY नहीं आ रही है, और VACANCY नहीं आ रही है तो ऊपर से मैं पढ़ाऊँ तो पढ़ाऊँ क्या यार, यार मेरे सामने सिलेबस है तो फिर मैं कह सकता हूँ यार मेरे ऊपर सारी चीज छोड़ दो। बट जब सिलेबस ही नहीं पता, जब यही नहीं पता कि आयोग कहाँ पर है, किस प्रकार से काम कर रहा है, भर्ती कहाँ पर है, सिलेबस पता नहीं किस दिशा में, तो मतलब पढ़ाए क्या एक टीचर? एक जेन्युइन क्वेश्चन है, मतलब इसके ऊपर आप थोड़ा मंथन करिए, क्रिटिकल थिंकिंग करिए कि जब हमें सिलेबस नहीं पता, पैटर्न नहीं पता, तो हम बैचेज के थ्रू पढ़े तो पढ़े क्या। इसलिए मैं कह रहा हूं अपनी सेल्फ स्टडी आप लोग ज्यादा से ज्यादा करिए। जो आपकी ऑथेंटिक बुक्स होती है, एससीईआरटी बुक्स होती है, स्टेट गवर्नमेंट की बुक्स होती है, एनसीईआरटी जो आपकी बुक्स होती है, उनको तो कवर आप लोग कर लीजिए। और जिन लोगों ने पहले ही की हुई है, जो कई साल से कवर करके बैठे हैं, तो मैंने कहा तीन VACANCY आपके सामने, इनकी तैयारी करिए। पहले आप लोग इनके अंदर सिलेक्शन ले लीजिए, उसके बाद मान लीजिए जब कभी भी आपको सुपर टेट मिले तो तब उसके अंदर अप्लाई कर देना। कम से कम एक जॉब तो ले लीजिए। कब तक सुपर टेट के चक्कर में आप लोग वेट करोगे? तो आपका सिलेबस हंड्रेड परसेंट चेंज होगा भाई, ये बात कंफर्म है। और सिलेबस जब तक नहीं आ जाता, अंधी मेहनत बिल्कुल भी नहीं करनी कि नहीं वो पुराने वाले के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। नो डाउट आप कुछ सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं, वो आपको हेल्प करेंगे। स्टेट बोर्ड के आप बुक्स पढ़ सकते हैं, एनसीईआरटी पढ़ सकते हैं, बेझिझक पढ़िए, वो आपको पूरा हंड्रेड परसेंट आपको सपोर्ट करेगी आपके एग्जाम के अंदर, पर बेवजह मत पढ़िए, ठीक है, बेवजह मतलब इस तरीके की चीजों में मत पढ़िए। तो देखिए, चाहे आपके यूपी के हो, चाहे आपके यूपी के हो, चाहे आपके अदर स्टेट के कैंडिडेट हो, कोई भी यहाँ पर सुपर टेट के लिए वो यहाँ पर अप्लाई कर सकता है, एलिजिबल हो सकता है अगर आपको यहाँ पर भरना है। बाकी इसका मेन फाइनल क्राइटेरिया क्या होगा, क्या क्या इसकी एलिजिबिलिटी होगी, क्या क्या इसके पैमाने होंगे, एक बार इसकी फाइनल एक नियमावली आ जाने दीजिए, उसमें सभी चीजें स्पष्ट हो जाएगी। इतना मेरा एक्सपीरियंस रहता है, कोई भी किसी भी राज्य अपनी नियमावली को जब जारी करता है उसके ऊपर कुछ ना कुछ मतभेद होता है और वो बार बार कुछ ना कुछ कोर्ट के थ्रू अंदर यहाँ पर जरूर जाती है। तो एक बार उसको आ जाने दीजिए, सभी चीजें उसके अंदर आपकी क्लियर हो जाती है। जब तक आप लोग अपना, मान लीजिए आपको पता है मेरा पेपर फर्स्ट क्लियर है, सेकंड मेरा क्लियर है, और तब तक अपनी सेल्फ स्टडी यहाँ पर आप लोग इस प्रकार से कर सकते हो। तो इन चीजों की तैयारी आप लोग कर सकते हो। मान लीजिए आप लोग बीपीएससी की तैयारी कर रहे हो, कोई बात नहीं भाई, बिहार के अंदर चले जाओ, दिल्ली के अंदर चले जाओ, ना होने से बढ़िया कुछ तो हो ना।